Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे पारंपरिक तरीके से बनाई जाने वाली चावल की खीर। कोई भी त्योहार हो तो घर में खीर बनती है, मंदिर के प्रसाद में payasam मिलता है या घर में डेजर्ट में बनाई जाने वाली राइस पुडिंग है। किसी ना किसी बहाने से चावल की खीर हर घर में बन ही जाती है। तो आज हम इसी डिलीशियस चावल की खीर को सही प्रमाण के साथ और आसान तरीके से बनाना सीखेंगे। चावल की खीर बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक चौथाई कप बासमती चावल लिए हैं। इन चावलों को हमने दो तीन बार पानी से धोकर 20 मिनट के लिए इन्हें इस तरह से पानी में भिगो के रख दिया है। 20 मिनट तक पानी में भिगोने के बाद अब इन्हें पानी से निकालकर छलनी में रख देंगे। हमने एक बर्तन को मीडियम आंच पर गरम कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। आप इसकी बजाय Butter भी डाल सकते हैं। खीर बनाने के लिए हम जो भी बर्तन लेंगे उसका बेस मोटा होना ज़रूरी है, नहीं तो खीर नीचे से बर्तन को चिपकने लगेगी। घी गरम होने के बाद अब हम इसमें भिगोए हुए चावल डालेंगे। अब हम चावल को तीन से चार मिनट के लिए मीडियम आंच पर घी में भूनेंगे। तीन से चार मिनट के लिए मीडियम आंच पर भूनने के बाद चावल से पानी सूख गया है। अब हम इसमें लगभग चार कप गुनगुना दूध डालेंगे। आप जब भी खीर बना रहे हैं तो Whole Milk या Full Fat Milk से ही बनाइए, क्योंकि इस दूध से बनने वाली खीर काफ़ी टेस्टी बनती है और पककर बहुत जल्दी गाढ़ी भी हो जाती है। अब हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे, जिससे उबलते समय चावल बर्तन को नीचे से चिपकेंगे नहीं। अब चावलों को सात से आठ मिनट के लिए मीडियम आंच पर उबलने देंगे। हमें चावलों को उबलते समय बीच-बीच में मिक्स करते रहना होगा। वैसे भी हमने सबसे पहले जो घी में चावल भुने थे, उस घी की वजह से दूध बर्तन की सतह पर आसानी से नहीं चिपकेगा। सात से आठ मिनट तक मीडियम आंच पर उबलने के बाद आप देख सकते हैं चावल आधे पक चुके हैं और इन चावलों के हम आसानी से टुकड़े भी कर पा रहे हैं। अब हम इसमें आधा कप शक्कर डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आप कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप आधा कप के बजाय एक तिहाई कप शक्कर डाल सकते हैं। अगर आप पहली बार खीर बना रहे हैं तो आधा कप शक्कर ये एक चौथाई कप चावल के प्रमाण से एकदम सही प्रमाण है। इस प्रमाण से बनने वाली खीर बहुत ज़्यादा मीठी भी नहीं बनेगी और फीकी भी नहीं बनेगी। शक्कर डालने के बाद खीर थोड़ी पतली हो जाएगी। अब हम खीर को आठ से दस मिनट के लिए मीडियम आंच पर गाढ़ा होने तक पकाएंगे।
हमें खीर को उबलते समय बीच-बीच में मिक्स करते रहना है। आप देख सकते हैं चावल पूरी तरह से पक चुके हैं। अब हम चावलों को मसलते हुए मिक्स करेंगे, जिससे खीर गाढ़ी हो जाएगी। खीर को हमें तब तक ही उबालना है जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ी या बहुत ज़्यादा पतली ना रहे, क्योंकि खीर ठंडी होने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। अगर खीर ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो आप इसमें आवश्यकता अनुसार आधा कप और दूध डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं खीर में चावल पूरी तरह से गल चुके हैं और खीर भी पककर गाढ़ी हो चुकी है। अब हम खीर को सर्व करने से पहले गार्निश करेंगे। हमने एक गरम पैन में आधा छोटा चम्मच घी डाला है। घी गुनगुना गरम होने के बाद इसमें आठ से दस काजू डालेंगे, पाँच से छः बादाम के टुकड़े, आधा छोटा चम्मच चारोली। अब इन Dry Fruits को धीमी आंच पर आधे मिनट के लिए भूनेंगे। आप अपने इच्छा अनुसार खीर में मावे कम या ज़्यादा डाल सकते हैं और मावे को भून कर डालना या नहीं डालना ये आपके टेस्ट के ऊपर निर्भर करता है। मावे हल्के से भून चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। खीर बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे। खीर का स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें दो चुटकी नमक डालेंगे। खीर को फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें आधा छोटा चम्मच हरी इलायची की फ्रेश कुटी हुई पाउडर डालेंगे। अब सारे Dry Fruits डालेंगे। अब थोड़े किशमिश भी डालेंगे। अब खीर में सात से आठ केसर की डंडियाँ डालेंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गर्मा गर्म Chawal ki Kheer सर्व करने के लिए रेडी है। आपको भी ये पारंपरिक तरीके से बनाई जाने वाली चावल की खीर की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इसे बनाकर देखिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.